Hello everyone, I'm Dr. Garima Asati. Welcome you all in my YouTube channel.
Medicine for injury की सीरीज में लास्ट मेडिसिन है आर्निका। ये कंसील्ड इंजरी के लिए है, मींस मूंदी चोट के लिए। ये एकमात्र ऐसी दवा है जो कि bleeding को भी रोकती है और clots को डिसॉल्व भी करती है साइमल्टेनियसली, मींस एक साथ। इसकी जो चोट होगी वो ऐसे जैसे किसी ने डंडे से मार दिया हो, किसी ब्लंट इंस्ट्रूमेंट से हो, या किसी तरह से गिरने से हो, कंट्यूजन हो या मैकेनिकल इंजरी हो, इस तरह की चोट के लिए इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। पेशेंट को ऐसा लगता है जैसे किसी ने उसे डंडे से बहुत पीटा हो, इस तरह का दर्द होता है। बहुत ज्यादा ब्रूसेस बनते हैं, मीन्स नीले निशान आते हैं बॉडी में। इसमें पेन जो होता है वो बहुत सीवियर होता है और पेशेंट बहुत सेंसिटिव होता है कि कोई उसे टच भी ना करे। काले नीले निशान बने शरीर में, जिसे नील कहते हैं या ब्रूसेस कहते हैं, उस तरह के निशान के लिए, उस तरह की चोट के लिए इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। और अदर एग्जाम्पल्स देखें तो जैसे लेबर के बाद, डिलीवरी के बाद पेशेंट को जब प्रॉब्लम होती है यूरिन पास करने में या रिटेंशन होने लगे, यूरिन रुकने लगे या अचानक से बह जाए और सोरनेस रहे, वहां पर दर्द भी रहे, तब भी इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। आंखों में यदि चोट लगे, जैसे खून आ जाए, bleeding हो जाए या कोई मूंदी चोट हो, तो उसे भी ठीक करती है। तो ये bleeding को तो रोकती ही है, साथ ही साथ खून के थक्के जमने से भी रोकती है और पस फॉर्मेशन को भी कम करती है। कोई पुरानी इंजरी हो, जैसे क्रॉनिक इंजरी सालों पुरानी, उसके बाद यदि लकवा लग जाए, मीन्स पैरालिसिस हो जाए या वात हो जाए, रूमेटिज्म हो जाए, तो उसे भी ठीक करती है। ब्रेन में किसी तरह की चोट लगने के बाद यदि ब्लैडर और मोशंस के कंट्रोल चले जाएं, मीन्स पेशेंट को पता लगे बिना ही मोशंस निकल जाए या यूरिन पास हो जाए, तो उन केसेस को भी ये ठीक करती है। इनवॉलेंट्री जब ये पास होने लगे तो वहां पर ये कंट्रोल प्रोड्यूस करती है, कंट्रोल वापस लाती है। और इसका जो पेशेंट होगा वो बिस्तर पे प्रॉपरली नहीं लेट पाता है, उसे बिस्तर में लेटने में बहुत तकलीफ होती है, बहुत रेस्टलेस होता है। चलिए फ्रेंड्स, ये मेडिसिन यहीं कंप्लीट होती है। जल्द ही मिलते हैं किसी अगली सीरीज में। Stay connected to stay healthy. Thank you.